अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप WhatsApp payments मेथड जो है वो इनेबल कर सकते हैं और किस तरीके से WhatsApp के ज़रिए आप किसी को भी पेमेंट कर सकते हैं। पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आप WhatsApp ओपन कर लीजिए। आप अपना WhatsApp ओपन करने के बाद में सिंपली आपको नज़र आएगा यहाँ पे थ्री डॉट, सिंपली आप यहाँ पे क्लिक कीजिए। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद में आपको नज़र आएगा ऑप्शन क्या, पेमेंट्स। सिंपली आप पेमेंट्स पे क्लिक कीजिए। जैसे आपने पेमेंट्स पे क्लिक किया, पेमेंट्स आने के बाद में आपको यहाँ पे नज़र आएगा ऐड पेमेंट मेथड। सिंपली आप इसके ऊपर में क्लिक कीजिए। इसके ऊपर में क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको नज़र आएगा send and receive money securely right where you chat, है ना। जिनसे आप चैट कर रहे हैं अगर उनके पास में भी ये पेमेंट मेथड जो है वो ऐड है तो फिर क्या कर सकते हैं, आप उनको पेमेंट भेज सकते हैं और उनसे रिसीव भी कर सकते हैं। उसके बाद में आपको करना क्या है, सिंपली कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद में आपको यहाँ पे जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस है उसको आपको एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे करना है। तो यहाँ पे नज़र आ रहा है आपको कि your payments are secure on WhatsApp. Basically आपको WhatsApp बताना चाह रहा है कि आपका जो पेमेंट्स जो है वो प्रोटेक्टेड है, ठीक है, क्योंकि आप अपने यूपीआई पिन के थ्रू ही आप इसको भेज पाएंगे। और यहाँ पे जो है यूपीआई पिन या फिर आपके जो बैंक डिटेल्स हैं, बैंक अकाउंट अकाउंट नंबर या फिर उससे रिलेटेड जो भी डिटेल्स है वो स्टोर नहीं करता WhatsApp. तो अभी आपको करना क्या है, सिंपली एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको बताएगा सेलेक्ट योर बैंक. सिंपली आपको जो भी आपका बैंक है उस बैंक को जो है आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ Airtel payments bank. Airtel payments bank मैंने यहाँ से सेलेक्ट कर लिया। जैसे आप इसको सेलेक्ट कीजिएगा तो उसके बाद बोलेगा वेरीफाई योर नंबर, तो आपको अपने नंबर जो है वो वेरीफाई करने होंगे। जिस भी नंबर पे आपने WhatsApp बना रखा है वो यहाँ पे आपको नंबर जो है शो कर देगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख लीजिए। उसके बाद में आपको बता रहा है this number needs to match the one you registered with your bank the same on this device. सबसे पहला जो है ये नंबर जो है आपके बैंक में रजिस्टर्ड होना चाहिए और दूसरी बात है ये जो सिम है इसी डिवाइस में होना चाहिए। और जो एसएमएस वगैरह जाएंगे तो उसके लिए एसएमएस चार्ज जो है वो लग सकता है। अगर फ्री एसएमएस जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं तो अगर आपके पास में नॉर्मल प्लान है तो उससे जो है एसएमएस जाएंगे तो वो चार्ज लगेगा, अप्लाई होगा। तो सिंपली आप वेरीफाई पे क्लिक कीजिए, अलाउ पे क्लिक कीजिए, अलाउ पे क्लिक कीजिए। उसके बाद में जो है ये एसएमएस भेजेगा, उसके बाद में बैंक को और नंबर को वेरीफाई करेगा। एसएमएस भेज दिया, नंबर भी इसने वेरीफाई कर रहा है, नंबर ये अभी वेरीफाई कर रहा है, नंबर भी वेरीफाई कर लिया। अब ये अकाउंट्स फाइंड कर रहे हैं, ये बता रहा है no accounts found at Airtel payments. तो सिंपली मैं क्या करूँगा, ओके पे क्लिक करूँगा और मैं दूसरा बैंक जो है सेलेक्ट कर लूँगा। यहाँ से मैंने पेटीएम पेमेंट्स बैंक सेलेक्ट किया। उसके बाद में जो है फाइंडिंग योर अकाउंट्स, यहाँ पे ये जो है अकाउंट्स इसने फाइंड कर लिया। अब इसके बाद में आपको सिंपली करना क्या है, सिंपली ऐड पे आपको क्लिक करना है।
जैसे आपने एड्स पे क्लिक, ऐड पे क्लिक किया तो ये जो है अकाउंट है ये ऐड हो जाएगा। अभी यहाँ पे क्या बता रहा है, you can now send and receive money on WhatsApp, your account was successfully added. अब यहाँ पे बता रहा है सेंड पेमेंट या फिर डन, तो मैं सिंपली क्या करूँगा, डन पे क्लिक कर दूंगा, दैट्स इट। ये मैंने डन पे क्लिक किया, यहाँ पे जो है एक अकाउंट जो है मेरा ऐड हो गया, यानी एक मैंने यहाँ पे अकाउंट सेटअप कर लिया। यहाँ पे जो अदर मेथड है ऐड पेमेंट मेथड, दूसरा मेथड भी आप यूज़ कर सकते हैं, यानी दूसरे पेमेंट मेथड को भी आप इसके अंदर में ऐड कर सकते हैं। तो जितने आप पेमेंट मेथड ऐड करना चाहें आप ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे आप किसी को भी भेजना चाहते हो यहाँ से आप पेमेंट जो है भेज सकते हैं। जैसे सेंड योर फर्स्ट पेमेंट, इसको में क्लिक करके आप किसी को भी पेमेंट्स भेज सकते हैं, चाहे आप यूपीआई पर डायरेक्टली भेजिए या फिर आप क्या कीजिए, आप क्यूआर कोड स्कैन करके आप भेजिए या फिर आप किसी भी नंबर पे देख करके उसको भेज सकते हैं। उम्मीद है आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आप पेमेंट मेथड जो है ऐड कर सकते हैं व्हाट्सअप के अंदर में। एकदम वेरिफिकेशन से लेकर के सारे प्रोसेस को मैंने आपको बता दिया। कोई भी डाउट रह जाता है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मुझे बताइए क्या परेशानी है, उसको मैं जल्द से जल्द रिजॉल्व करूँगा इंशाअल्लाह। मिलते हैं इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियो में। जब तक के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया है तो, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा अगर नहीं कर रखे हैं तो। और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर, शेयर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए जिनको इस, इस वीडियो की नीड है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप अपना ख्याल रखिए, आप अपने फैमिली का ख्याल रखिए। अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।